हेलो गाइस, आपका Sanu k vlog में स्वागत है गाइस। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों कि अच्छे ही होंगे। तो आज का इस ब्लॉग में हम लोग जाने वाले हैं फादर लिवंस का उस जगह पे जहाँ पे रहा करते थे और वहाँ से अपना यीशु समाजी प्रचार प्रसार करते थे। तो चलिए गाइस, हमारे साथ वीडियो में बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारा ब्लॉग आपको मिलते रहे। तो दोस्तों हम उस जगह पे आ गए हैं। ये मैदान है, ये मैदान में साइड साइड में मतलब गाड़ी सब लगता है, मोटर गाड़ी सब, मोटर बाइक हो गया या तो बड़ा गाड़ी। और यहाँ पर जो मैदान देख रहे हैं, इसी मैदान में पूरा जबरदस्त भीड़ लगता है, मेला लगता है गाइस। चलिए हम आपको उस दिन लेके आएंगे, उस दिन का। फाइनली दोस्तों हम लोग जो फादर लिवंस का जो जगह है वहाँ पर पहुँच गए हैं। तो साथ ही में मतलब एक दोस्त मिल गए हैं, आकाश भाई। चलिए हम आपसे मिलाते हैं। तो आकाश भाई इधर आइए,
हेलो
तो बोलिए कुछ ऑडियंस को।
<clears throat> सबको जोहार। अभी आपको दिखाने वाले हैं यहाँ constant Livans के बारे में और कुछ <clears throat> बातें बताएंगे। चलिए आपको मिलाते हैं।
उस जगह पे आ गए हैं दोनों जन। तो यहाँ का सीन आप लोगों को दिखाते हैं और ये सीन आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा गाइस। तो चलिए हम आपको बैक कैमरा से दिखाते हैं। चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं फादर लिवंस का स्टैचू, जो कि आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर स्टेज है गाइस और प्रोग्राम होता है। 16 अक्टूबर को यह त्यौहार मनाया जाता है। तो आप लोगों को उस दिन का मतलब त्यौहार आप लोगों को दिखाएंगे। उस दिन मेला लगता है गाइस 16 अक्टूबर को। तो हमारा ये वीडियो देखने के लिए मिस ना करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, ताकि फादर लिवंस का जो त्यौहार है 16 अक्टूबर को, वो वीडियो देखने के लिए मिस ना करें। तो दोस्तों इनके बारे में कहानी है वो तो हम लोग नहीं जानते हैं और किसी से पूछना पड़ेगा। हम लोग मतलब वहाँ का सीन दिखा रहे हैं, फादर लिवंस का स्टैचू। तो देख सकते हैं आप लोग कैसे दिखाई दे रहा है। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहिए दोस्तों। हम आपको 16 अक्टूबर को इनका जो त्यौहार होता है, मेला लगता है उस दिन, तो आपको वहाँ मतलब यहाँ लेके आएंगे। ज़बरदस्त भीड़ रहता है गाइस, वो वीडियो देखने के लिए मिस ना करें। हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये मैदान है, ये एक मैदान है और वो उधर और एक मैदान है दोस्तों। वहाँ पर ज़बरदस्त भीड़ होता है, काफ़ी ठेलम ठेला भीड़ होता है। उस दिन आपको लेके आएंगे, आप लोग देख सकते हैं। और उस दिन देखेंगे कि मतलब कैसे भीड़ लगता है, कैसे मेला लगता है। तो आपको वहाँ लेके आएंगे इस दिन, उस दिन। दोस्तों हम लोग तरफ अभी फ़िलहाल पानी आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। आपको तो शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा, मेरा कैमरा क्वालिटी थोड़ा डाउन है, आपको एडजस्ट करके देखना पड़ेगा, जिसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं दोस्तों। तो चलिए हम आपको वहां पे ले चलते हैं, हमारे साथ वीडियो में बने रहिए, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करें, पूरा फुल वीडियो देखें दोस्तों। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं और ये जगह पे मतलब मेला दिन काफ़ी साफ़ सफाई किया जाता है। आप लोग देख सकते हैं अभी पूरा बरसात का दिन है, पानी भी आ रहा है अभी और पूरा झाड़ियाँ सब है अभी देख सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इधर स्टैचू है माता मरियम का। तो आकाश इसके बारे में कुछ बोलिए।
ये जहाँ माता मरियम का स्टैचू है वहाँ पर constant Livans रहा करते थे और वहीं पर सोया करते थे और यहीं से रह के गांव-गांव घूम के अपना यीशु समाज का प्रचार करते थे।
वहाँ पर प्रेयर करते थे और साथ ही इधर अपना दिखा, साथ ही इधर मतलब गुफा है, वहाँ पर रहा करते थे और यहाँ से अपना प्रचार प्रसार करते थे। तो चलिए गाइस हम आपको वहाँ पे ले चलते हैं। हम लोग उस चट्टान पे चढ़ गए हैं, इसके नीचे गुफा है। तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग चढ़ते चढ़ते थक गए हैं गाइस। तो आप लोग देख सकते हैं कितना इधर चढ़ना पड़ा, बहुत ही है लेकिन मतलब छोटा दिखाई दे रहा है अभी, ऊंचा जगह में हम लोग हैं इसलिए। तो दोस्तों यहाँ का जो नज़ारा है आप लोगों को दिखाते हैं, चलिए बहुत ही बेहतरीन दिखाई दे रहा है गाइस। और अभी बारिश भी हो रहा है और थोड़ा मौसम भी साफ नहीं है, जिसके कारण से कैमरा क्वालिटी मेरा थोड़ा डाउन है, तो आप लोग एडजस्ट करके देख लीजिएगा। तो भाई लोग यहाँ का देख सकते हैं ये चट्टान है, इसके नीचे गुफा है। अभी तो नहीं जा सकते हैं गाइस क्योंकि यहाँ से रास्ता है, यहाँ से उसका रास्ता है यहाँ से, तो यहाँ से हम लोग जा नहीं सकेंगे क्योंकि झाड़ी है गाइस। और त्यौहार दिन इसको साफ़ किया जाएगा, हम उसको मतलब उस दिन हम आपको लेके आएंगे और दिखाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों इधर का कितना सुंदर सीन दिखाई दे रहा है, जो कि बादाम या तो सब्जी लगाया है, मतलब बादामें है ना, सॉरी गाइस। इधर देख सकते हैं वो जो शंख नदी है, ये देख रहे हैं दोस्तों, ये जो दिखाई दे रहा है आप लोगों को शंख नदी है। यहाँ से यहाँ से यहाँ तक पूरा शंख नदी है। हम आपको आकाश भाई और हम मतलब आपको वहाँ दिखाने के लिए लेंगे ज़रूर एक आध दिन। हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि हमको पता है दोस्तों आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग उस दिन वीडियो दिखाएंगे तो यहाँ से यहाँ जाना पड़ेगा गाइस। देख सकते हैं काफ़ी झाड़ी है यहाँ से। फादर लिवांस जहाँ रहा करते थे और जो मतलब अपना घोड़ा रखते थे वहाँ का जगह दिखाएंगे आपको। अंदर से गुफा है दोस्तों। दोस्तों आज का जो हमारा लिवांस फादर का जो वीडियो था आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों, आप लोग बता सकते हैं कमेंट में। आगे बोलो।
अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब, नहीं तो गर्दा कर दे।
हाँ, लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करके एकदम गर्दा कर दीजिएगा गाइस। हम लोग मिलते हैं अगला ब्लॉग में, तब तक जय हिंद गाइस,
और कोस्टल लिवंस परब में जरूर आइएगा। <laughs>
तब तक बाय बाय गाइस।